विंड टरबाइन निर्माण क्षेत्र की suzlon energy share कंपनी को अपूर्व एनर्जी शेयर से 300 मेगावाट का बड़ा ऑर्डर प्राप्त हुआ है, जिसके तहत आप स्टॉक में काफ़ी अच्छी तेजी दर्ज हो सकती है। पिछले एक महीने में ये पाँच प्रतिशत की गिरावट दर्ज की है, लेकिन एक साल में कंपनी ने दो सौ इकसठ प्रतिशत के रिटर्न भी प्राप्त करके दिए हैं। suzlon energy share कंपनी को लगातार अच्छे ऑर्डर मिल रहे हैं। दिसंबर 2023 में इस महीने में कंपनी के स्टॉक में पाँच प्रतिशत की गिरावट दर्ज हुई है, लेकिन दिसंबर के अंत में कंपनी को लगातार अच्छे ऑर्डर मिल रहे हैं। इससे पहले महिंद्रा सस्टन प्राइवेट लिमिटेड से सौ दशमलव आठ मेगावाट का ऑर्डर मिला था, जिसके तहत कंपनी को अड़तालीस विंड टरबाइन का सप्लाई करना था और अब कंपनी की ओर से खबर सामने आई है कि कंपनी को अपूर्व एनर्जी से तीन सौ मेगावाट का नया ऑर्डर प्राप्त हुआ है, जो ऑर्डर काफ़ी बड़ा है। कंपनी का कुल मार्केट कैप बावन हज़ार अड़सठ दशमलव पाँच तीन करोड़। suzlon energy में साल 2023 में अच्छी खासी ग्रोथ भी हासिल की और साथ में suzlon energy share कंपनी ने बैलेंस शीट में भी सुधार किया है। कंपनी का कुल मार्केट कैप बावन हज़ार अड़सठ दशमलव पाँच तीन करोड़ का हो चुका है, तो कंपनी के ऊपर दो हज़ार तीन सौ बत्तीस करोड़ का कर्ज है और कंपनी के प्रमोटर की होल्डिंग तेरह दशमलव दो नौ प्रतिशत के दर्ज है। एक साल में कंपनी ने दो सौ इकसठ प्रतिशत के रिटर्न। जनवरी 2023 में suzlon energy का स्टॉक आठ रुपये पर ट्रेड कर रहा था और अब 2023 के दिसंबर के अंत में आते आते ये स्टॉक अड़तीस रुपये पर ट्रेड कर रहा है। इससे पहले कंपनी ने चौवालीस रुपये का हाई लेवल भी टच किया था, तो आप समझ सकते हो कि स्टॉक ने निवेशकों को किस प्रकार के रिटर्न प्राप्त करके दी है। पिछले एक साल में कंपनी ने दो सौ इकसठ प्रतिशत के रिटर्न, तो पिछले छह महीने में कंपनी ने एक सौ इकतालीस प्रतिशत के रिटर्न निवेशकों को प्राप्त करके दिए हैं। suzlon energy share ने दिसंबर 2023 के महीने में इस स्टॉक ने पाँच प्रतिशत की गिरावट दर्ज की है, क्योंकि म्यूचुअल फंड द्वारा की गई भारी बिकवाली के कारण स्टॉक में गिरावट दर्ज हुई थी, लेकिन अब दिसंबर महीने में अंत में मिले दो ऑर्डर के कारण स्टॉक में अभी काफ़ी अच्छे रफ्तार पकड़ रहा है। 2023 साल में मल्टीबैगर स्टॉक साबित हुआ है। suzlon energy एक ऐसा स्टॉक है जो भारतीय शेयर बाजार में एक साल में मल्टीबैगर स्टॉक साबित हुआ है। इस कंपनी का कामकाज की बात करें तो यह विंड टरबाइन निर्माण क्षेत्र के साथ उसका मेंटेनेंस और इंफ्रा पर कंपनी काम करती है। कंपनी के क्लाइंट में भारत के महाराष्ट्र, गुजरात जैसे प्रमुख राज्य अधिक शामिल है, तो क्लाइंट में टाटा समूह, जिंदल ग्रुप, रिलायंस, भारतीय रेल जैसे बड़े नाम भी शामिल है। डिस्क्लेमर, Equity News का विजन भारत में वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देना है। हम जो सामग्री पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है। हम सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार नहीं हैं, इसलिए हम कोई निवेश या वित्तीय सलाहकार सेवाएं प्रदान नहीं करते हैं। आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे। कृपया अपने वित्तीय निवेश के लिए किसी सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार से परामर्श लें।